Biotechnology and its application. इस चैप्टर के जितने भी एनसीईआरटी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस दिए हुए हैं उसके जरिए पूरा का पूरा चैप्टर आपका रिवाइज हो जाएगा। भाई एक बैक्टीरिया है वो टॉक्सिन बनाता है, वो टॉक्सिन बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करता? बेसिलस थुरिंजिएंसिस के पास एक जीन होता है और उस जीन को हम बोलते हैं क्राई जीन, और ये जो क्राई जीन ये प्रोटीन बनाता है। क्वेश्चन ये है, ये इंसेक्टिसाइडल जो प्रोटीन है, ये जो टॉक्सिन जो प्रोटीन है, ये प्रोटीन बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करते? प्रोटीन जो बनता है ये इनएक्टिव स्टेज के अंदर बनता है। ये कैसे स्टेज के अंदर बनता है? ये इनएक्टिव स्टेज के अंदर ये प्रोटीन बनता है। Hello students, welcome to this amazing platform of Physics Wallah. This is Nancy Rela. मैं आप सबका स्वागत करती हूँ एनसीईआरटी सॉल्यूशन सीरीज के अंदर, और आज zoology का लास्ट चैप्टर के सॉल्यूशन आज हम करने वाले हैं, and the chapter is biotechnology and its application. इस चैप्टर के जितने भी एनसीईआरटी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस दिए हुए हैं उसके जरिए पूरा का पूरा चैप्टर आपका रिवाइज हो जाएगा। कॉन्सेप्ट हम देखेंगे, क्वेश्चन के साथ साथ हम कॉन्सेप्ट भी करेंगे और साथ साथ में कुछ पीवाईक्यूज भी करेंगे, सो that आपको आइडिया लग जाए कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। एंड I hope आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी, आपने सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को तो कवर किया ही किया होगा, और साथ साथ मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपने पूरे के पूरे चैप्टर्स कर लिए होंगे। अगर फिर भी आ, आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे रीच आउट कर सकते हैं। तो चलिए हम अपना लास्ट लेक्चर शुरू करते हैं, biotechnology and its application. Zoology का लास्ट लेक्चर है बेटा, ठीक है, और इसके अंदर हम एनसीईआरटी एक्सरसाइज सॉल्यूशंस करेंगे और साथ साथ में हम पीवाईक्यूज करेंगे। और आपकी एक्सरसाइज का जो पहला जो क्वेश्चन है वो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं crystal of BT toxin which is produced by some bacteria, ठीक है, बैक्टीरिया का नाम नहीं दिया हुआ है, some bacteria do not kill the bacteria themselves because, भाई एक बैक्टीरिया है वो टॉक्सिन बनाता है, वो टॉक्सिन बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करता, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है आपका इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट के ऊपर बेस्ड है। हमने एप्लीकेशन देखी है, इसके अंदर इस चैप्टर के अंदर टोटल सिक्स टॉपिक्स है। सबसे पहला insect resistant plant, pest resistant plant, genetically engineered insulin and gene therapy, molecular diagnosis and biopiracy. इन छह टॉपिक से पूरा का पूरा चैप्टर आपका रिवाइज हो जाता है, ठीक है, मैक्सिमम पूरा का पूरा चैप्टर आपका रिवाइज हो जाता है। ऑलराइट, तो क्वेश्चन ये पहला जो टॉपिक है अभी मैंने आपको बताया इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट। इसके अंदर बेटा एक बैक्टीरिया होता है और जो बैक्टीरिया है वो है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है। बेसिलस थुरिंजिएंसिस के पास एक जीन होता है और उस जीन को हम बोलते हैं क्राई जीन, इस जीन को हम बोलते हैं क्राई जीन, ठीक है। ये क्राई जीन प्रोटीन बनाता है, ठीक है, और ये जो क्राई जीन ये प्रोटीन बनाता है। क्वेश्चन ये है, ये इंसेक्टिसाइडल जो प्रोटीन है, ये जो टॉक्सिन जो प्रोटीन है, ये प्रोटीन बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करते, ठीक है। एक्चुअली में जो प्रोटीन जो बनता है ये इनएक्टिव स्टेज के अंदर बनता है। ये कैसे स्टेज के अंदर बनता है? ये इनएक्टिव स्टेज के अंदर ये प्रोटीन बनता है, ठीक है। ये प्रोटीन इनएक्टिव स्टेज के अंदर बनता है, लेकिन ये इनएक्टिव प्रोटीन एक्टिव प्रोटीन के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। इनएक्टिव प्रोटीन किसके अंदर कन्वर्ट हो जाता है भाई? ये इनएक्टिव प्रोटीन एक्टिव प्रोटीन के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, जब इसको इंसेक्ट खाता है, ठीक है, जब बेटा इस प्रोटीन को ये इंसेक्ट खाता है, ऑलराइट, तो ये इनएक्टिव प्रोटीन एक्टिव प्रोटीन के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और इसको कन्वर्ट होने के लिए एल्कलाइन पीएच की जरूरत पड़ती है, जो कि प्रोवाइड करता है इंसेक्ट। इंसेक्ट की गट एल्कलाइन पीएच प्रोवाइड करते हैं। जैसे हमारे स्टमक के अंदर भी बहुत सारे ऐसे एंजाइम हैं जो कि इनएक्टिव स्टेज के अंदर प्रेजेंट होते हैं, लेकिन जब तक उनको एसिडिक पीएच नहीं प्रोवाइड करेगा एचसीएल, तब तक वो इनएक्टिव स्टेज के अंदर ही रहेंगे। तो ये जो प्रोटीन टॉक्सिन जो प्रोटीन बैक्टीरिया ने बनाया है, बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करता? क्योंकि ये इनएक्टिव स्टेज के अंदर होता है और ये इनएक्टिव एक्टिव प्रोटीन के अंदर कन्वर्ट होता है जब इसको इंसेक्ट खाता है, और ये इनएक्टिव एल्किल जो इनएक्टिव एक्टिव के अंदर कन्वर्ट हो जाता है एल्कलाइन पीएच की मदद से। अब ये जो एक्टिव प्रोटीन है, एक्टिव प्रोटीन है, ये बाइंड करेगा midgut epithelial cell of the insect, midgut epithelial cell of insect, midgut epithelial cell of the insect ये बाइंड करेगा, ठीक है। क्या कॉज करेगा? पोर क्रिएट करेगा, ठीक है। उसके बाद स्वेलिंग होगी और अल्टीमेटली क्या होगी? लाइसिस। स्वेलिंग होगी और अल्टीमेटली क्या होगा? लाइसिस और इंसेक्ट की डेथ, ठीक है, death of the insect, insect की डेथ यहां पर देखने को मिलेगी। तो मेरी बात यहां पर समझ में आई? तो अब हम इसका आंसर टिक करते हैं। तो जो आंसर क्या रहेगा कि bacteria resistant to the toxin, the toxin is immature, the toxin is inactive. तो टॉक्सिन क्या रहेगा भाई? इनएक्टिव रहेगा। पूरा का पूरा मैंने कॉन्सेप्ट आपको समझा दिया है। अब जो चीज लिखी गई है बस यहीं पर, the toxin is inactive, toxin in bacteria are found in inactive form as protoxin. These get converted into an active form when it moves into the body of an insect. और मूव, ऐसा नहीं है कि भाई मूव कर गया और एक्टिव के अंदर कन्वर्ट हो गया ना, इसको एल्कलाइन पीएच चाहिए, एल्कलाइन पीएच के अंदर ही ये कन्वर्ट होगा इनएक्टिव एक्टिव के अंदर, ठीक है।
तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन था जो आपसे पूछा गया है। What are the transgenic bacteria illustrate using any one example. Transgenic चीज, ठीक है, अगर मैं वर्ड ट्रांसजेनिक को एक्सप्लेन करूँ ना, अब ये जो ट्रांसजेनिक है ये बैक्टीरिया भी हो सकता है, ये जो ट्रांसजेनिक है भाई ये बैक्टीरिया भी हो सकता है, ट्रांसजेनिक क्रॉप भी हो सकती हैं, ट्रांसजेनिक एनिमल्स भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। अब हम ये कौन होते हैं, ये वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनका जेनेटिक मटेरियल के अंदर चेंज आ गया है, ठीक है, जिनका जो जेनेटिक जो मटेरियल है वो ऑल्टर कर गया है, यानी कि इस इन सब के पास एक फॉरेन जीन है, और ये जो फॉरेन जीन कैसे इंट्रोड्यूस किया है, with the help of recombinant DNA technology, और ये जो फॉरेन जीन है अपने आप को क्या कर रहा है, एक्सप्रेस कर रहा है, ठीक है। नेचुरली वो जीन इनके अंदर प्रेजेंट नहीं होता, लेकिन इनका जो जेनेटिक मटेरियल है ऑल्टर हो गया, क्या कोई पर्टिकुलर जीन रिमूव कर दिया है या फिर ऐड कर दिया गया है, जिसकी वजह से जेनेटिक मटेरियल के अंदर चेंज हो गया है, ठीक है। और इसी को हम क्या बोलते हैं, ट्रांसजेनिक। अब ये ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया भी हो सकते हैं, प्लांट भी हो सकते हैं और एनिमल्स भी हो सकते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया कौन होते हैं, तो transgenic bacteria comprises a foreign gene which is purpose, uh, purposefully inserted in, in, uh, inserted into their genome. These are manipulated in order to be able to express the desired gene to produce the different commercially important products. भाई नॉर्मली अगर मैं बात करूं, ये एक बैक्टीरियल सेल है, ठीक है, ये क्या है, एक बैक्टीरियल सेल है। इस बैक्टीरियल सेल के पास हमने एक रिकॉम्बिनेंट डीएनए इंट्रोड्यूस कर दिया है, और जो हमारा जो डिजायर्ड जो जीन है वो है ह्यूमन इंसुलिन प्रोड्यूसिंग जीन, ठीक है, ह्यूमन इंसुलिन प्रोड्यूसिंग जीन है, ठीक है, ये हमने इंट्रोड्यूस कर दिया है। अब ये ट्रांसजेनिक क्या है, बैक्टीरिया, इसके पास एक फॉरेन जीन है, ये हमने इंसर्ट पर्पसफुली किया है, ऐसा नहीं कि भाई हमारा मन कर रहा था कि हम बोर हो रहे थे, चलो एक जीन इसके अंदर डाल के देखते हैं कि क्या चेंजेस आते हैं, नहीं, हमें पता है सारी की सारी चीज हमने ऑलरेडी, हमें पता है लैब के अंदर ऑलरेडी ये कर, कर चुके हैं इसके अंदर, तो हम, हमने इसके अंदर डाल दिया ह्यूमन इंसुलिन प्रोड्यूसिंग जीन। अब ये ह्यूमन इंसुलिन प्रोड्यूसिंग जीन गया है तो ये अपने आप को एक्सप्रेस करेगा और आगे प्रोटीन बनाएगा और आगे प्रोटीन बनाएगा। ऑलराइट, ये, ये चीज यहाँ पर मैंने बताई है, क्लियर है। अब इसका एग्जाम्पल बताना है। अब एग्जाम्पल जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन, इसे बेहतर एग्जाम्पल तो हो ही नहीं सकता, that is genetically engineered insulin. अब ये डिपेंड करता है आपसे कितने क्वेश्चन में पूछा गया है।
ठीक है। ये डिपेंड करता है भाई आपसे कितने क्वेश्चन, कितने मार्क में क्वेश्चन पूछा गया है। ऐसा नहीं कि अगर आपको आता है क्वेश्चन तो बड़ा इंटरेस्टिंग है, अरे एक नंबर में क्वेश्चन है और आपको पता है, बस लिखे जा रहे हो लिखे जा रहे हो उसके अंदर, और पाँच नंबर के तीन नंबर के क्वेश्चन में आपके पास डायग्राम बनाने का भी टाइम नहीं है, ठीक है। तो भावुक नहीं हो जाने किसी क्वेश्चन के पीछे कि अरे यार मुझे पता था ना, मैं इसके ऊपर क्वेश्चन के ऊपर बेट लगा के गया था, मुझे पता था ये क्वेश्चन आएगा, देखो ये आया है, अब उसके ऊपर लिखते जा रहे हो लिखते जा रहे हो लिखते जा रहे हो, ऐसा नहीं करना है, समझे। मतलब आपने पहले ये देखना है, हर एक क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर आपको मिलेगा, ठीक है, तो हर एक क्वेश्चन के पीछे मतलब मार्क्स लिखा होगा कि इतने मार्क का है। अगर क्वेश्चन पार्ट में भी पूछा गया है और एक क्वेश्चन के तीन चार पार्ट हैं तो उन पार्ट वाइज भी मार्क दिया गया होगा कि ये इतने मार्क का है, इतने मार्क का, इतने मार्क का है। तो अगर वन मार्क में पूछा गया है तो three lines, two to three lines enough है। अब उसमें वन मार्क में बेटा आपने पंद्रह लाइन लिखी और एग्जामिनर ढूंढ रहे भाई मतलब की लाइन क्या है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखना, बेवकूफ नहीं बनाना है अपने आप को, टीचर नहीं बनेगा, टीचर को पता रहता है कि बच्चे को कितना आता है। फिर आने के बाद ये नहीं कहना कि मम्मी पेपर तो मेरा बहुत बढ़िया गया था, एक नंबर के क्वेश्चन में मैं पंद्रह लाइन लिख के गया हूँ, लेकिन मेरे नंबर उसमें एक भी नहीं मिला, सब इधर उधर की फालतू बातें लिख दी, ठीक है। तो इतना भावुक नहीं होना, एक नंबर का क्वेश्चन है तो two to three lines are enough, और टू मार्क्स का है तो five to six lines are enough, लेकिन वो पॉइंट वाइज होनी चाहिए और मत पॉइंट टू पॉइंट बात होनी चाहिए उसकी, ठीक है। चलिए <clears throat> तो यहाँ पर देखो, फॉर एग्जाम्पल एक हमने ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया लिया, और जब हम जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन बनाते हैं तो जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन, तो जो मैच्योर जो इंसुलिन है उसके पास दो चेन होती है। इंसुलिन जो मैच्योर इंसुलिन है that is, एक तो होती है भाई ए पॉलीपेप्टाइड चेन, ठीक है, एक तो होती है ए पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, ऑलराइट, और तो दूसरी जो चेन होती है that is B polypeptide chain, ठीक है, that is B polypeptide chain, alright. अब ए पॉलीपेप्टाइड चेन के अंदर 21 अमाइनो एसिड होते हैं, बी के अंदर 30 अमाइनो एसिड होते हैं। मैच्योर इंसुलिन के अंदर दो ही चेन होती हैं, जो प्रो इंसुलिन होता है, जो मैच्योर इंसुलिन होता है उसके अंदर तीन पॉलीपेप्टाइड चेन होते हैं, ए, बी और सी। सी के अंदर 33 अमाइनो एसिड होते हैं। जो सी चेन है इसको हम लिंकर चेन बोलते हैं, जो कि ए और बी को लिंक करने में हेल्प करती है, और ए और बी के बीच में जो बॉन्ड प्रेजेंट होगी उसको हम बोलेंगे डाइसल्फाइड लिंकेज। ये इंपॉर्टेंट है, डाइसल्फाइड बॉन्ड प्रेजेंट होगी, ब्रिज प्रेजेंट होगा, कुछ भी आप यहाँ पे बोल सकते हैं, ठीक है। तो हमने एक ई कोलाई सेल ली, ठीक है, जस्ट सपोज यहाँ पे ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया की बात हो रही है तो मैं एग्जाम्पल से समझा रही हूँ। ये हमने एक ई कोलाई ले लिया, ठीक है।
हमने ये पता लगा लिया कि भैया ये जो जीन है ना, ये जो जीन है it is responsible for the synthesis of a polypeptide chain. ये ए पॉलीपेप्टाइड चेन के लिए सिंथेसिस के लिए जरूरी है। तो हमने उस जीन को बाहर निकाला और ट्रांसफर कर दिया किसके अंदर, होस्ट सेल के अंदर with the help of plasmid. तो हमने क्या बनाया, रिकॉम्बिनेंट बनाया। जस्ट सपोज ये तो रिकॉम्बिनेंट बनाया और इसके पास ये हमारा क्या था, डिजायर्ड जीन था, और ये डिजायर्ड जीन चला गया इसके पास। ठीक है, ये विजिबल नहीं होगा, कलर मैं रेड लेती हूँ। ठीक है, that is ये हमने पता लगा लिया कि ये जो ए पॉलीपेप्टाइड चेन है इसको सिंथेसिस करने वाला ये जीन है और हमने इसके अंदर ये ट्रांसफर कर दिया प्लाज्मिड। अब ये जीन अब, अब that is known as transgenic bacteria. इसको हम ट्रांसजेनिक क्या बोलते हैं, बैक्टीरिया बोलते हैं, जिसके पास फॉरेन जीन है और हमने इंट्रोड्यूस किया है और ये अपने आप को क्या करेगा भैया, एक्सप्रेस करेगा और हमें क्या मिलेगी, ए पॉलीपेप्टाइड चेन। ठीक है, ऐसे ही हमने बी पॉलीपेप्टाइड चेन को आ, ऐसे ही हमने क्या किया, जो बी पॉलीपेप्टाइड चेन है उस बी पॉलीपेप्टाइड चेन के पीछे जो रिस्पॉन्सिबल जीन है उसको हमने आइसोलेट किया, प्लाज्मिड लिया, रिकॉम्बिनेंट बनाया और दूसरे ई कोलाई के अंदर डाल दिया। अब वो जीन अपने आप को एक्सप्रेस करेगी और बी पॉलीपेप्टाइड चेन बनाएगी और इन दोनों चेन को अलग अलग बनवाया हमने अलग अलग ई कोलाई के अंदर और आइसोलेट कर लिया और फिर डाइसल्फाइड लिंकेज बनाई। इस तरीके से हमें एक मैच्योर इंसुलिन हमें मिला। तो ये जो ट्रांसजेनिक बैक्टीरिया को हमने एक्सप्लेन करना था with the help of example, तो एक बैक्टीरिया जिसके अंदर हमने बाहर का फॉरेन जीन डाल दिया है जो अपने आप को एक्सप्रेस करेगा। ठीक है, तो that is E coli. अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की, compare and contrast the advantages and disadvantages of the production of genetically modified crops. भाई क्या क्या एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। अब आपके एनसीईआरटी के अंदर जब बीटी कॉटन शुरू हो रहा है उससे पहले छह सात लाइनें लिखी हुई हैं पॉइंट करके, one two three four five six, ये सारी की सारी एडवांटेजेस हैं किसकी, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स की। भाई जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप से हम इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट बना सकते हैं, जैसे कि बीटी कॉटन हो गया, बीटी कॉर्न हो गया, pest resistant plant, alright, जिसके अंदर हमें इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड की ज़रूरत नहीं पड़ रही है, हम नेचुरली हम इस तरीके से प्लांट बना रहे हैं। और क्या फ़ायदा है, हमने न्यूट्रिशनल वैल्यू इंक्रीज कर दी, जैसे कि गोल्डन ए राइस। ऐसे प्लांट बनाए जो कि एबायोटिक स्ट्रेस को झेल सकते हैं। ठीक है, पोस्ट हार्वेस्ट लॉस जैसे कि फ्लेवर सेवर टोमेटो जिसकी अर्ली राइपनिंग हो जाती थी, उसका हमने जो मैसेंजर आरएनए साइलेंसिंग कर दी, उसकी जीन के एक्सप्रेशन को ही रोक दिया, that is responsible for the ripening.
तो ये सारे के सारे एडवांटेजेस हैं जो आपके एक one two five six points आपके दिए हुए हैं, ये तो आपके एडवांटेजेस होंगे। अगर आपने वो पॉइंट्स याद किए होंगे तो वो भी क्या है, इनफ है, ठीक है। तो नेक्स्ट ये क्या है, क्या क्या हम जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स कैसे बनाते हैं, टू टॉलरेट एबायोटिक स्ट्रेस, जैसे कि कोल्ड हो गया, डॉट हो गया, heat, salt. Genetically modification create tailor-made plants to use alternative resources to industries in the form of fuel, starches, pharmaceuticals. बहुत ज़्यादा हम फार्मास्यूटिकल्स वगैरह हो गया, अल्टरनेट हमारे पास सोर्स तैयार है। Most of the crops in, uh, हमें पेस्ट रेजिस्टेंट हो गया, हमें इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट ऐसे बनाते हैं कि हम इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड के ऊपर रिलाई ना करें, ठीक है, कि भाई ठीक है इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड का यूज करके क्रॉप की, uh, की जो यील्ड तो बढ़ गई थी, लेकिन जो क्वालिटी है वो तो डिग्रेड हो गई थी ना। तो हमारा तो मेन एम क्वांटिटी के साथ साथ क्वालिटी के ऊपर भी है। ऑलराइट, तो ये था इसकी, अ, कहानी। नेक्स्ट जेनेटिकली मॉडिफाइड हमने प्लांट बनाए हैं, जो प्लांट की मदद से हमने क्या बनाया है, न्यूट्रिशनल वैल्यू हमने इंक्रीज कर दी, जैसे कि, अ, गोल्डन राइस जो कि विटामिन ए रिच राइस है। Post harvest loss, reducing the post harvest is lost and early exhaustion of the so-, fertility is also prevented to increase the productivity of the mineral uses by the plants. ये सारे के सारे आपको याद रखने हैं। लेकिन अब हम बात करते हैं डिसएडवांटेजेस के। ऐसा नहीं है कि जो biotechnology हम यूज कर रहे हैं उसके कोई भी डिसएडवांटेज नहीं है, ऐसा नहीं है, उसके डिसएडवांटेज भी है। और डिसएडवांटेज क्या हो गया, danger of introducing undesirable variety as a result of destructive combination. कभी-कभी ऐसा होता है कि कोई जीन एक्सप्रेस कर जाता है, ठीक है, danger of introducing undesirable variety, कोई अनडिजायरेबल कैरेक्टर भी इंट्रोड्यूस हो सकता है, ठीक है। अब हम high risk of disruption of ecosystem, भाई हम किसी के जेनेटिक मटेरियल के साथ अगर छेड़छाड़ कर रहे हैं तो हमेशा जो, अ, मतलब बायोडाइवर्सिटी के ऊपर लॉस है। क्यों? क्योंकि हमेशा जो बेटर जो ट्रेट है वही फेवरेबल किया जाएगा फ्रॉम जेनेटिक इंजीनियरिंग। भाई जेनेटिक इंजीनियरिंग में हम क्या करते हैं, जो बे-, जो बेटर जो जीन है वही तो लेते हैं, तो इसका मतलब जो फेवरेटिज्म है वो इंक्रीज हो जा रहा है। It increase the cost of cultivation. भाई जो बे-, अ, अ, ऐसा तो थोड़ी है कि जो बा-, अ, biotechnology एक महँगी टाइम टेकिंग प्रोसेस है, ठीक है, एनर्जी, अ, टेकिंग प्रोसेस है, तो, अ, प्राइस बढ़ जाता है। Ba-, uh, it is biologically altered, अगर हम कोई चीज़ बायोलॉजिकली अल्टर्ड कर रहे हैं तो bio, uh, hence biotech foods में pose human health risk, human के हेल्थ के ऊपर भी रिस्क आएँगे, ठीक है। और किसी कोई कोई भाई जो भी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है किसी पर्सन के अंदर वो एलर्जन का काम करता है, उसकी body exaggerated immune response show करती है, हाइपर सेंसिटिविटी शो करती है, ये भी एक रिस्क है, ठीक है। These crops can affect the native biodiversity in an area as they can cause genetic pollution in the wild relative of the crop plant. ऐसा नहीं है कि भाई सिर्फ हमें फायदा फायदा हो रहा है, जी नहीं, हमने फायदे के साथ साथ हमें नुकसान भी हो रहा है, तो सारी की सारी चीज़ें ध्यान में रखी जाती हैं।
ठीक है, तो ये चीज आपको याद रखनी है। What are the cry proteins? Name an organism that produces it. How has one, uh, man exploited this protein to his benefit? ये तो थोड़ा सा हिंट इस क्वेश्चन के बारे में मैंने आपको दे दिया था कि जो क्राई जो प्रोटीन है, ठीक है, what are the cry proteins, जो क्राई प्रोटीन्स है भाई ये क्या है, थोड़ा सा तो हिंट तो मैंने आपको दे दिया था, ठीक है। तो क्राई प्रोटीन्स क्या है, देखो जो बेसिलस जो थुरिंजिएंसिस है, पूरा का पूरा मैकेनिज्म देखते हैं, लेकिन आपको मिल तो जाएगा ही नोट्स के अंदर सारा का सारा, ठीक है, सारा का सारा मिल जाएगा, लेकिन एक बार इसको समझते हैं, कॉन्सेप्ट समझते हैं, लिखने की कोई टेंशन नहीं होगी। बेसिलस थुरिंजिएंसिस के पास भाई एक जीन होता है, दैट इज क्राई जीन, और ये जो क्राई जीन है ये क्या बनाता है बेटा, क्राई प्रोटीन्स बनाता है। ये जो जीन है ये अपने आप को एक्सप्रेस करता है और प्रोटीन बनाता है, इंसेक्टिसाइडल प्रोटीन, लेकिन ये जो प्रोटीन है ये इनएक्टिव प्रोटीन होते हैं। ये क्या होते हैं भाई, इनएक्टिव प्रोटीन होते हैं। क्यों? क्योंकि ये बैक्टीरिया को कुछ नहीं कह सकते, ठीक है। तो जस्ट सपोज ये बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया से हमने इस जीन को आइसोलेट किया, ये जीन दिख रहा है, that is the cry gene. इस क्राई जीन को हमने आइसोलेट किया, ठीक है। और ये जो प्लांट है, प्लांट बना लेते हैं खूबसूरत सा, ठीक है। चलो भाई, बचपन में ऐसे ही प्लांट बनाते थे ना आप लोग भी, या फिर आप मेरे से बढ़िया प्लांट बनाते थे? हाँ बताओ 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 बताओ। तो देखो यहाँ पर ये क्राइजीन आइसोलेट किया और हमने क्या यूज किया, टीआई प्लाज्मिड, ठीक है। और हमने क्या यूज किया भाई, टीआई प्लाज्मिड यूज किया, TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens, और हमने इसके अंदर ये इंट्रोड्यूस कर दिया, ठीक है, TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens, that is the TI plasmid of Agrobacterium tumefaciens का यूज किया और हमने क्राइजिन इंट्रोड्यूस कर दिया इसके प्लांट के अंदर। अब ये जो प्रोटीन बनाएगा, ठीक है, ये प्रोटीन बनाएगा, ये हमने यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर दिया, ये जीन है बेटा एक्सप्रेस करेगा और हर एक सेल के पास ये क्या पहुंच जाएगा, प्रोटीन पहुंच जाएगा, ठीक है। अब इसको कोई इंसेक्ट खाएगा, जस्ट सपोज ये इंसेक्ट है, ठीक है, ये इंसेक्ट जब इसको खाएगा, बढ़िया इंसेक्ट बनाया ना मैंने, जैसे ये इंसेक्ट इसको खाएगा तो ये इनएक्टिव जो प्रोटीन है, अब जो मैकेनिज्म यहाँ पर होगा वो मैं डिनोट कर रही हूँ यहाँ पर। अब ये इन, ये प्रोटीन इसके पास जाएगा, हमें मतलब क्या है, हमें ऐसे प्लांट बनाने हैं जो कि इंसेक्ट, इंसेक्ट रेजिस्टेंट हो। जैसे इंसेक्ट, भाई इस प्लांट के पास पहले कोई पावर नहीं थी, इस प्लांट के पास हमने एक सुपर पावर प्रोवाइड कर दी, और वो सुपर पावर क्या था, क्राइजीन। अब ये जो क्राइजीन टीआई प्लाज्मिड के साथ इसके ऊपर अटैच होके गया और इस जीन ने एक्सप्रेस किया और प्रोटीन बनाया, और ये जो प्रोटीन है ये क्या है भाई, ये जो प्रोटीन है ये इनएक्टिव प्रोटीन है प्लांट के अंदर, लेकिन जैसे ही इंसेक्ट इसको खाएगा ये जो इनएक्टिव प्रोटीन है एक्टिव प्रोटीन के अंदर कन्वर्ट हुई, और ये जो एक्टिव प्रोटीन है वो किससे बाइंड किया, मिडगट एपिथेलियल सेल से। किससे बाइंड किया भाई, मिडगट एपिथेलियल सेल से बाइंड किया। अब ये मिडगट एपिथेलियल से बाइंड किया तो क्या होगा भाई, पोर बनेंगे। पहले तो, पहले तो क्या बनेंगे, पोर बनेंगे। अब जैसे ही पोर बने, जो आसपास का फ्लूइड है सेल के अंदर आएगा, स्वेलिंग होगी और अल्टीमेटली क्या होगा, लाइसिस। और लाइसिस होते ही क्या हो जाएगा भाई, डेथ ऑफ इंसेक्ट। लाइसिस होते ही क्या हो जाएगा, डेथ ऑफ इंसेक्ट। तो यही तो था, यही तो हमने यूज किया है हमारे। अब ऐसे ही हमें अब डिपेंड करता है कि हमें कॉटन बुल वॉर्म से रेजिस्टेंट प्रोवाइड करना है। अभी जो क्राइजिन है ना, particularly order of particularly order है इंसेक्ट का, उसको रेजिस्टेंट प्रोवाइड करता है, जैसे कि लेपिडोप्टेरन्स, डायोप्टेरन्स हो गए, सिलेप्टेरन्स। अब कॉटन बुल वॉर्म हो गया, अब cotton boll worm, cotton borer, ये सारे के सारे लेपिडोप्टेरन्स के अंदर आते हैं। अब वो डिपेंड करता है हम जीन कौन सा डाल रहे हैं और किस इंसेक्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो पूरा का पूरा मैकेनिज्म मैंने आपको समझा दिया है। और अभी तक हमें जैसे बीटी कॉटन बनाया है, बीटी कॉर्न बनाया है, बीटी टोमेटो बनाया है, इस तरीके से हमने बीट ये क्रॉप्स बनाई हैं। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा मैकेनिज्म है कि क्राइब जो प्रोटीन है कौन कोड करता है, कहाँ पर बनता है, बेसिलस थुरिंजिएंसिस को ये क्यों नहीं किल करता, क्योंकि इनएक्टिव स्टेज के अंदर होता है। तो जैसे ही इसको एल्कलाइन पीएच मिली, ये इनएक्टिव टॉक्सिन एक्टिव टॉक्सिन के अंदर कन्वर्ट हो गया एंड ये बाइंड करेगा मिडगट एपिथेलियल सेल से और पोर बनेंगे, स्वेलिंग होगी, लाइसिस होगी और ultimately death of the insect. Hence we say that man has exploited these protein to produce some transgenic crops with the property of, जिनके पास इंसेक्ट रेजिस्टेंट है, कौन कौन से हो गए, बीटी कॉर्न हो गया, बीटी कॉटन हो गया, एटसेट्रा। ठीक है, बीटी सोयाबीन हो गया, ये सारी की सारी चीजें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is gene therapy, illustrate using example of adenosine deaminase deficiency. देखो सबसे पहले तो मैं जीन थेरेपी के बारे में बात करती हूँ। जीन थेरेपी क्या होती है, जिसके अंदर by defective gene is replaced by a healthy gene. ठीक है, defective gene is replaced by Defective gene is replaced by, defective gene is replaced by the healthy gene. इसको हम क्या बोलते हैं? जीन थेरेपी, ठीक है। जो सबसे जो फर्स्ट जो जीन थेरेपी है ये याद रखना कब की गई, 1990 के अंदर की गई, ठीक है, 1990 के अंदर की गई, 4 ईयर ओल्ड गर्ल, और जिसको एडिनोसिन एडीए डेफिशिएंसी थी, ठीक है, एडीए डेफिशिएंसी थी। एडीए बोले तो एडिनोसिन डीएमिनेज, एडिनोसिन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी थी, ठीक है। अब देखो हुआ क्या, अब ये जो एंजाइम है ना ये बहुत ज्यादा क्रूशियल है किसके लिए, फॉर our immune system, ठीक है, very very important for our immune system, हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि this enzyme is responsible for the maturation of B and T lymphocyte, for the maturation of B and T lymphocyte. B और जो टी लिम्फोसाइट है ना उसके मैचुरेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब अगर ये जीन नहीं होगा तो मैचुरेशन नहीं होगा बी लिम्फोसाइट का, और जो बी लिम्फोसाइट प्रोवाइड करती है antibody mediated immunity, antibody mediated immunity provide करती है बी लिम्फोसाइट, और जो टी लिम्फोसाइट है ये प्रोवाइड करती है सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। क्या प्रोवाइड करती है भाई? ये प्रोवाइड करती है cell mediated immunity. B lymphocyte ये प्रोवाइड करती है और टी लिम्फोसाइट ये प्रोवाइड करती है, ठीक है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी और एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी। अब अगर ये एंजाइम नहीं होगा तो इनका मैचुरेशन नहीं होगा, कोई टाइप की एंटीबॉडी नहीं होगी, और जो डिजीज होगी that is known as SCID. SCID क्या है? Severe combined immunodeficiency syndrome, severe combined immunodeficiency syndrome, severe combined immunodeficiency syndrome, ठीक है। अब इसकी क्योर क्या है? क्योर यही है, तो अब मैं इसको समझाती हूँ। ये हमने क्या लिया? लिम्फोसाइट, ठीक है। क्योर क्या है? देखो ये हमने लिया पेशेंट से लिम्फोसाइट, लिम्फोसाइट फ्रॉम पेशेंट, और इसके अंदर हमने पहुंचा दिया, क्या पहुंचा दिया भाई? इसके अंदर हमने पहुंचा दिया, ये लिम्फोसाइट थी, और इस लिम्फोसाइट के अंदर जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट है। क्यों? क्योंकि इनके पास हमने एडीए जीन पहुंचाया है। अब अगर हम एडीए जीन पहुंचा रहे हैं ह्यूमन सेल के अंदर, तो हम जो वेक्टर यूज कर रहे हैं वो कौन सा यूज कर रहे हैं भाई? रेट्रोवायरस, यानी कि डिसआर्म्ड।
ऑलराइट, अब कुछ ऐसी सेल होंगी जिसके पास पहुंचा एडीए जीन और कुछ ऐसी सेल होंगी जिसके पास नहीं पहुंचा, और जिसके पास पहुंचा, जिन लिम्फोसाइट के पास भाई ये पहुंचा, ऑलराइट, उनको हमने एक्सट्रैक्ट किया और कल्चर कर लिया। Genetically engineered lymphocyte, genetically engineered lymphocyte हमें मिली। अब पूरा का पूरा जीन थेरेपी मैंने आपको रिवाइज कर दिया है। जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट है, फिर हमने किसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया, दोबारा से पेशेंट के अंदर हमने इंट्रोड्यूस कर दिया। लेकिन this is not a permanent cure. क्यों? क्योंकि जो लिम्फोसाइट है इनका डेफिनेट लाइफ स्पैन होता है और कुछ टाइम के बाद इनकी डेथ हो जाएगी, तो कुछ टाइम के बाद regular infusion of genetically engineered lymphocyte is required. अगर यही काम अगर अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज के अंदर कर दे तो ये परमानेंट क्योर है। तो जो चीज मैंने आपको बोली कि क्या है, illustrate the using of example of adenosine deaminase, तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। This can be, अब बहुत सारे और तरीके हैं इसको ठीक करने के लिए, लेकिन वो परमानेंट क्योर नहीं है, जैसे कि enzyme replacement therapy, bone marrow, alright. तो जो परमानेंट क्योर है जेनेटिकली इंजीनियर्ड लिम्फोसाइट का transfer at early embryonic stage, then it is a permanent cure, alright. तो जो चीज मैंने आपको समझाई है वो यहीं पर लिखी गई है, आप इसको समझ लेना और आपको पता लग जाएगा किस तरीके से क्या क्या लिखना है। Next is diagrammatically represent the experimental steps in cloning and expressing a human gene into a bacteria like E. coli. देखो ये ई. कोलाई है, इस ई. कोलाई के अंदर हम क्या डालते थे भाई, प्लाज्मिड का यूज करके, प्लाज्मिड है, प्लाज्मिड का हम यूज करके, आपने क्या अभी तक याद है, चलो मैं कुछ और नहीं पूछते, आपने अभी तक क्या किया है, ह्यूमन इंसुलिन प्रोड्यूसिंग जीन हमने ट्रांसफर किया है, ह्यूमन इंसुलिन प्रोड्यूसिंग जीन यही ट्रांसफर करना है, यही किया है। तो इसके अंदर आपको कुछ और अलग तड़क भड़क नहीं करना भाई। अभी आपने क्या लेना, लेना है, एक फॉरेन डीएनए लेना है, एक वेक्टर डीएनए लेना है। एक हमने फॉरेन डीएनए लिया, एक दूसरा क्या लिया भाई, वेक्टर डीएनए लिया। अब दोनों को सेम रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से इको आर वन से कट कराया। अब यहाँ पर जो हमारा जो डिजायर्ड जो जीन है वो ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन जीन है। क्या है भाई, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन जीन है, ठीक है। और एक पर्टिकुलर साइट के ऊपर कट करेगा और हमें क्या मिलेगा, रिकॉम्बिनेंट मिलेगा। और हमें क्या मिलेगा, रिकॉम्बिनेंट मिलेगा। और फिर उसके बाद इसका जीन ट्रांसफर हो जाएगा। बस इतनी सी बात थी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अगर नाम चेंज कर दिया तो आप बावले हो जाओगे, आप सोचोगे कि मैम ये तो क्या है, ये तो हमने कभी किया नहीं है, आपने तो इंसुलिन का करा है, ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन, बस नाम बदल दिया भाई, कॉन्सेप्ट तो वही रहेगा ना। नाम बदलने से क्या होता है, कॉन्सेप्ट तो वही रहेगा। तो किस तरीके से किया आप देखो, डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करना था। यहाँ पर हमने ई कोलाई लिया, ई कोलाई का एक तो खुद का क्रोमोसोमल डीएनए होगा और दूसरा क्या होगा, प्लाज्मिड होगा। प्लाज्मिड क्या है, double stranded extra circular DNA है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है that has capability to self replicate. इसको हमने आइसोलेट किया और इसको हमने क्लीव करा लिया, ठीक है। इसको हमने क्या करा लिया भाई, क्लीव करा लिया।
नेक्स्ट है हमने ह्यूमन बीइंग का आ, आ, वो जो हमारा डिजायर डीएनए लिया और जो हमारा जो डिजायर्ड जो जीन था उसको हमने आइसोलेट किया, और जो डिजायर्ड जो जीन था वो क्या था, अब की बार जो डिजायर्ड जीन है वो है ग्रोथ हार्मोन जीन। दोनों को हमने ज्वाइन, एक रिकॉम्बिनेंट बना हमारे पास। रिकॉम्बिनेंट बनाने के बाद किसने बनाया रिकॉम्बिनेंट? डीएनए लाइगेज। भाई दोनों को काट दिया है, ठीक है, और डीएनए लाइगेज क्या है? Molecular glue. अब ये जो मॉलिक्यूलर जो ग्लू है, ठीक है, मॉलिक्यूलर ग्लू से दोनों को जोड़ दिया और ट्रांसफर कर दिया। ट्रांसफर करने के बाद ये ई कोलाई के पास पहुंचा। अब ये जब सेल डिवाइड करेगी तो इसके पास हमारा डिजायर्ड जीन भी जाएगा। एक्चुअली ये जो डायग्राम है ये biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस का डायग्राम है, ठीक है ना। किसका डायग्राम है? Biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस का। Can you suggest a method to remove oil hydrocarbon from seed based on your understanding of recombinant DNA technology and chemistry of oil? हमें सीड से जो ऑयल है उसको रिमूव करना है, ठीक है। कॉन्सेप्ट देखो बड़ा सा आसान है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ चीज आपने पढ़ी है लेकिन सिर्फ इसका कॉन्सेप्ट बदल गया। कॉन्सेप्ट क्या है भाई? ये जैसे एक सीड है, ठीक है, इस सीड से हमने क्या रिमूव करना है? सीड से रिमूव करना है हमने ऑयल। सीड लिया, सीड से हमने क्या रिमूव करना है? सीड से रिमूव करना है हमने ऑयल। अब ये ऑयल कैसे रिमूव करेगा? होगा ऑयल का जो कंपोजिशन है वो क्या है भाई? Fatty acid and glycerol. Fatty acid और ग्लिसरॉल है। अब हमने क्या करा कि हमने उस जीन को आइडेंटिफाई किया। जैसे सपोज हमने इस जीन को आइडेंटिफाई किया that is responsible for the formation of fatty acid and glycerol, और इस जीन के एक्सप्रेशन को हमने रोक दिया। इस जीन के एक्सप्रेशन है, एक्सप्रेशन को हमने इनहिबिट कर दिया। भाई क्या तो इनके खिलाफ अनइनहिबिटर बना ले, क्या तो हमने इनहिबिटर बना ले, या फिर इस मैसेंजर आरएनए साइलेंसिंग, यानी कि मैसेंजर आरएनए साइलेंसिंग, हमने इस जीन के एक्सप्रेशन को ही रोक दिया। अगर जीन के एक्सप्रेशन को रोक दिया तो ये आगे एक्सप्रेस ही नहीं कर पाएगा, ना बनेगा ये, सो ऑयल तो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेम है जो मेथड है ये किसके अंदर होता है? फ्लेवर सेवर टमाटो के अंदर। Flavr Savr tomato, Flavr Savr tomato के अंदर क्या किया था हमने? जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड टोमेटो है उसके अंदर एक जीन होता है, वो जीन एक्सप्रेस करता है और पॉलीगैलेक्टुरोनेज एंजाइम बनाता है। क्या बनाता है? ध्यान से सुनना। फ्लेवर सेवर टोमेटो के अंदर भाई एक जीन है, ये जीन क्या करता है? एक्सप्रेस करता है, और एक्सप्रेस करेगा तो क्या बनाएगा? पॉलीगैलेक्टुरोनेज, पॉलीगैलेक्टुरो।
पॉलीगैलेक्टोरोनेज बनेगा, ठीक है। और ये जो पॉली जो गैलेक्टोरोनेज है that is responsible for ripening of tomato. अब हमने इस जीन के एक्सप्रेशन को ही रोक दिया, इस जीन के एक्सप्रेशन को ही हमने इनहिबिट कर दिया, ठीक है। और अगर हमने इसकी, इसको आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक का यूज करके, कौन सी टेक्निक का यूज करके, आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक का यूज करके हमने इसके एक्सप्रेशन को ही रोक दिया, ना बनेगा ये, ठीक है, ना होगी राइपनिंग। सेम इसी तरीके से ये कॉन्सेप्ट यहाँ पर अप्लाई किया गया है, ठीक है। जो लिखा आपको, जो लिखने को मिलेगा बेटा वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा, तो इसमें टेंशन की वाली कोई बात नहीं है कि ये चीज़ होती क्या है, ठीक है। सेम वही चीज़ यहाँ पे दी गई है। Next is find out the internet what is golden rice. Golden rice क्या है? What is golden rice? Golden rice is vitamin A rich rice. What is golden rice? Golden rice है विटामिन ए रिच राइस, ठीक है। मतलब हमारी बॉडी के अंदर बीटा कैरोटीन होता है और दिस बीटा कैरोटीन ये कन्वर्ट होता है किसके अंदर? विटामिन ए के अंदर वाया लीवर, ठीक है। जो बीटा कैरोटीन है विटामिन ए के अंदर कन्वर्ट होता है वाया लीवर, ठीक है। किससे भाई? लीवर की मदद से। अब ऐसी जगह जहां पर राइस के अमाउंट बहुत बढ़िया, भाई राइस कहाँ पर अच्छा होगा? जहां पर पानी की अमाउंट अच्छी होगी। अब पानी की अमाउंट अच्छी है वहां पर राइस अच्छा हो रहा है, लेकिन वो राइस एक कार्बोहाइड्रेट का सोर्स तो है, ठीक है, राइस एक कार्ब्स का तो सोर्स है ही है, लेकिन हमने इसको विटामिन ए का भी सोर्स बना दिया। कैसे बना दिया? हमने डैफोडिल से, हमने क्या किया भाई, डैफोडिल से, ठीक है, बीटा कैरोटीन जीन को एक्सट्रैक्ट किया, बीटा कैरोटीन जीन को हमने एक्सट्रैक्ट किया, ठीक है, और हमने किसके अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया? राइस के अंदर हमने इंट्रोड्यूस कर दिया। और ये कैसे इंट्रोड्यूस होगा भाई? ये इंट्रोड्यूस होगा वाया टीआई प्लाज्मिड। अब ये गोल्डन नेचर का क्यों होगा? Just because of the beta carotene, ठीक है, बीटा कैरोटीन की वजह से ये गोल्डन कलर का होगा और इसके अब ये जीन एक्सप्रेस करेगा, ठीक है, गोल्डन कलर का होगा। अब बीटा कैरोटीन विटामिन ए के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये जो राइस है कार्ब्स के साथ साथ किसका सोर्स हो गया है? विटामिन ए का भी सोर्स हो गया। और ये चीज किसके अंदर? न्यूट्रिशनली रिच वेल, एक जो हमने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के अंदर एडवांटेज देखा था ना कि हम न्यूट्रिशनल वैल्यू भी इनहेंस कर देते हैं। भाई ये राइस, पहले जो व्हाइट राइस था और राइजस टाइप, ये सिर्फ किसका सोर्स था? कार्बोहाइड्रेट का सोर्स था, लेकिन हमने इसके अंदर विटामिन ए भी डाल दिया जो अभी कार्ब्स के साथ साथ विटामिन ए का भी सोर्स है, ठीक है। जो भी चीज़ यहाँ पे लिखी है भाई, ये चीज़ आपको याद रखनी है, बस मैंने इसको एक्सपेंड कर दिया है सो that आपको ये चीज़ समझ में आ जाए। कॉन्सेप्ट मैं बता रही हूँ बेटा, सारे के सारे कॉन्सेप्ट को मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ। जो लिखना है वो एक बार यहाँ पे आपको आइडिया मिल जाएगा, पीडीएफ आपको मिलेगी और आप उससे याद कर सकते हो, ठीक है। Next question is, does our blood have protease and nuclease? क्या हमारी ब्लड के अंदर प्रोटीएज और न्यूक्लियस होता है? तो हमारे ब्लड के अंदर ना कोई प्रोटीएज होता ना कोई न्यूक्लियस होता है। प्रोटीएज क्या करता है भाई? प्रोटीएज डाइजेस्ट करता है प्रोटीन को और न्यूक्लियस डाइजेस्ट करता है न्यूक्लिक एसिड को। अब न्यूक्लिक एसिड को तो हमने डाइजेस्ट कराना नहीं है, ठीक है। और जो प्रोटीएज है, अब हमारी बॉडी के, अब हमारे ब्लड के अंदर प्रोटीन नहीं होती। अगर आपको ब्लड की कंपोजिशन अगर याद है तो प्रोटीन होती है नहीं होती? एंटीबॉडी की अगर मैं बात करूं तो एंटीबॉडी आपने, चलो पीछे की बात क्यों करते हैं, अभी की बात ले लो। ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज के अंदर आपने एंटीबॉडी की स्ट्रक्चर पढ़ी थी, ठीक है, और एंटीबॉडी को आपने क्या लिखा था, एच टू एल टू, यानी कि दो हैवी पॉलीपेप्टाइड चेन होती हैं, दो लाइट पॉलीपेप्टाइड चेन होती हैं। ऑलराइट, तो प्रोटीएज अगर हुआ तो ये सारी की सारी चीजें डाइजेस्ट हो जाएंगी जो हमारे ब्लड के अंदर प्रोटीन होती हैं। तो हमारे ब्लड के अंदर ना तो कोई प्रोटीएज होता ना तो ही कोई न्यूक्लिएज होता। Next question is, consult the internet and find out how to make orally active protein pharmaceuticals. What is the major problem to be encountered? देखो हमारी बॉडी के अंदर क्या हम, जैसे हमने इंज-, अ, जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन बनाया था, ठीक है, हमने क्या बनाया था, हमने बनाया था भाई जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। अभी जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन जो हमने बनाया था, इसके अंदर एक तो ए पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, एक तो ए पॉलीपेप्टाइड चेन होती है और दूसरी बी पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, हाँ है ना, एक तो ए पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, दूसरी बी पॉलीपेप्टाइड चेन होती है। अब जो ए पॉलीपेप्टाइड चेन और बी पॉलीपेप्टाइड चेन है, इनके अंदर जैसे 21 अमाइनो एसिड, 31 अमाइनो एसिड होते हैं, ऑलराइट। और अगर हम इसको डायरेक्ट, अगर हमने जो भी जेनेटिकली इंजीनियर्ड हमने इंसुलिन बनाया और डायरेक्टली हम इसको ऑरली अगर इंटेक करेंगे तो हमारे स्टमक के अंदर तो हमारे स्टमक के अंदर तो पेप्सिन प्रेजेंट होता है, ये इसको डाइजेस्ट कर देगा, ठीक है। फिर फायदा क्या हुआ, तभी तो हम इंसुलिन को सबक्यूटेनियसली लेते हैं, ऑलराइट। तो यही मेन रीजन है। और अगर हमने इस प्रॉब्लम को अगर हमने ओवरकम करना है तो प्रॉब्लम को कैसे ओवरकम करना है, टू ओवरकम दिस प्रॉब्लम हमें क्या करना पड़ेगा भाई, हमें कोटिंग करनी पड़ेगी। हमें क्या करनी पड़ेगी? Orally active pharmaceutical must be coated by a film that is resistant to protein degraded enzyme. ठीक है, जो जो फिल्म होगी, जो प्रोटीन डाइजेस्टर जो है उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाए, तभी तो सेफ है। अदरवाइज जब पहले ही डाइजेस्ट होगी तो हमारे आ, हम एब्जॉर्ब ही नहीं हुआ तो फायदा क्या हुआ उसका। ऑलराइट, तो ये कहानी थी जो मैंने आपको बता दी। अब कुछ क्वेश्चंस जो आपको मतलब समझ में आ जाएंगे किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो name the source of organism of the gene cry. अब क्राई जीन है बेसिलस, सोर्स क्या हो जाएगा? बेसिलस थुरिंजिएंसिस। अब क्राई फर्स्ट एक मैंने आपको क्या बताया था, जो जीन, ये जीन मैटर करता है कि हम किस इन पर्टिकुलर इंसेक्ट के अगेंस्ट रेजिस्टेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्राई जो फर्स्ट एग है it provide resistant against the cotton bollworm. और आपका होमवर्क ये है, तो चलो ये बताओ क्राई फर्स्ट एब ये किसके अगेंस्ट हमें रेजिस्टेंट प्रोवाइड करता है, ये आपका होमवर्क है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर मैं बात करूं, why does BT toxin not kill the bacteria that produces it but kill its insect that is ingest it that ingest it. ये तो क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, आपकी एनसीईआरटी में भी डायरेक्ट क्वेश्चन है कि भाई जो प्रोटीन बना है वो बैक्टीरिया को क्यों नहीं खाता। तो भाई बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करता? क्योंकि वो इनएक्टिव प्रोटीन है। इस प्रोटीन को इनएक्टिव प्रोटीन से एक्टिव एक्टिव होने में, एक एक्टिव प्रोटीन को इनएक्टिव से एक्टिव होने में लगेगी अल्कलाइन पीएच। क्या लगेगी भाई? अल्कलाइन पीएच लगेगी, और जो कि इंसेक्ट प्रोवाइड करता है, इंसेक्ट की गट प्रोवाइड करती है, ठीक है। तभी ये कुछ तभी इंसेक्ट को किल करता है, अदरवाइज तो ये हमेशा इनएक्टिव स्टेज के अंदर रह जाएगा तो वो किल ही नहीं कर पाएगा। Next is name the cry gene that control the cotton bollworm and corn borer. ये मैंने इंपॉर्टेंट, जब आपको लेक्चर, आप जब कोई भी लेक्चर देखोगे <laughs> मेरा, तो उसके अंदर मैं पक्का बोलती हूँ भाई आपको ये याद रखना है, क्राई फर्स्ट एक और जो क्राई सेकंड एब किसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं, तो आपको याद रखना है। तो अगर क्राई जो क्राई जो जीन है आपके एनसीईआरटी के अंदर तो ज्यादा दिया भी नहीं हुआ है, ठीक है, सिर्फ तीन जीन के बारे में दिया है, आपको वही याद रखना है। और लेपिडोप्टेरन्स के अंदर ये आते हैं cotton bollworm and corn borer. The cry gene that control the cotton bollworm, cotton bollworm को कौन कंट्रोल करता है? That is the cry first Ac and the cry second Ab. और जो कॉर्न बोरर है इसको कौन आ, आ, वो करता है भाई? क्राई फर्स्ट एब, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। What is the significance of the process of RNA interference technique? भाई एक नंबर में क्वेश्चन पूछा गया है तो आप ऐसा नहीं है कि आरएनए इंटरफेरेंस टेक्नोलॉजी में आप पांच नंबर का प्रिपेयर करके गए हैं तो भाई जितना आता है उतना तो लिखोगे ही, ऐसा नहीं है। आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक का अगर एक नंबर में है तो आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक को हम मैसेंजर साइलेंसिंग भी कहते हैं। ये डिफेंस प्रोवाइड करते हैं in all the eukaryotic organism. एक नंबर के हिसाब से ही लिखना है, ऐसा नहीं कि आरएनए इंटरफेरेंस को पांच नंबर का आप प्रिपेयर करके आए हो तो उतना ही लिखोगे, ठीक है।
State the role of C polypep-, uh, C peptide in human insulin. C peptide बनती है इमेच्योर इंसुलिन के अंदर, इमेच्योर जो इंसुलिन है उसके अंदर प्रेजेंट होता है। मैच्योर इंसुलिन के अंदर तो सिर्फ दो पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, ठीक है। जो मैच्योर इंसुलिन है उसके अंदर तो ए पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, ए पॉलीपेप्टाइड चेन होती है, और दूसरा क्या होगा, B polypeptide chain, A polypeptide chain और बी पॉलीपेप्टाइड चेन, सी नहीं होती। तो C peptide is an extra stretch of the peptide that connects और ए और बी, इसीलिए सी पेप्टाइड को हम लिंकर चेन भी कहते हैं, जो कि ए और बी को लिंक करने में हेल्प करती है। During processing to release the mature and functional insulin, C peptide को रिमूव, सी पेप्टाइड रिमूव हो जाती है, ठीक है। Next is explain how Eli Lilly an American company produce insulin by recombinant DNA technology. पूरी की पूरी आपको स्टोरी बतानी है कि इलाई लिली पहली कंपनी थी, कब प्रोड्यूस किया, एक तो ईयर याद होना चाहिए 1983, 1983 के अंदर, ठीक है। तो डीएनए सीक्वेंस करस्पॉन्डिंग दो ही पॉलीपेप्टाइड चेन होते हैं, तो सी पॉलीपेप्टाइड चेन को सिंथेसाइज करने की जरूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि वो मैच्योर इंसुलिन के प्रेजेंट नहीं होती मैच्योर इंसुलिन के अंदर। तो DNA sequencing corresponding to the poly, two polypeptide A और बी चेन को हमने सिंथेसाइज कर लिया और हमने दे आर इंट्रोड्यूस प्लाज्मिड बनाया, ठीक है, और उसको हमने इंट्रोड्यूस कर दिया, प्लाज्मिड से हमने रिकॉम्बिनेंट बनाया और इकोलाई के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया। अब ये एक, आ, भाई एक हमने इंसुलिन जो एक पॉलीपेप्टाइड चेन को सिंथेसाइज करने वाला ए जीन हमने इंट्रोड्यूस किया और बी चेन को सिंथेसाइज करने वाला बी चेन हमने आइसोलेट किया और हमने प्लाज्मिड बनाया रिकॉम्बिनेंट और ट्रांसफर कर दिया इकोलाई सेल के अंदर। जो होस्ट सेल ली थी इलाई लिली ने, कंपनी ने, साइंटिस्ट का नाम है, इट्स अमेरिकन कंपनी, तो ई कोलाई थी, ये आपको याद रखना। अब जो ए पॉलीपेप्टाइड चेन अलग बनी, बी पॉलीपेप्टाइड चेन अलग बनी और साथ में लैब में डाइसल्फाइड लिंकेज बना लिया। What is gene therapy? Name the first clinical case in which it is used. तो जीन थेरेपी तो मैंने आपको बताया था, डिफेक्टिव जीन को रिप्लेस कर दिया, uh, by the uh, healthy gene. First जो क्लीन थेरेपी कब हुई? Gene therapy 1990, 4 year old girl जिसको एडीए डेफिशिएंसी थी, एडिनो, एडिनोसिन डीएमिनेज की डेफिशिएंसी थी, ठीक है। A boy has been diagnosed with ADA deficiency, suggest any one possible treatment. भाई सिर्फ आपको क्या करना है, आपको बताना है वन पॉसिबल ट्रीटमेंट, ठीक है। आपसे ये नहीं पूछा गया है कि ये बताओ कि ट्रीट, आ, ये ट्रीटमेंट बताओ कि परमानेंट ट्रीटमेंट है, आ, या फिर कैसा, नहीं, कोई भी ट्रीटमेंट आप बना, बता सकते हो जो आपको याद है। परमानेंट होता तो आपको परमानेंट क्योर ही बताना होता है। यहाँ पे आप एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी भी बता सकते हो या फिर आप बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन भी बता सकते हो, ठीक है। और ये अगर डिपेंड करता है कितने नंबर में पूछा गया, 1 मार्क है, 1 मार्क में आप, अ, जेनेट, अ, ट्रांसफर ऑफ ट्रांसप्लांटेशन, तो bone enzyme replacement therapy, bone marrow transplantation और transfusion of infusion of genetically engineered lymphocyte having the, uh, correct gene, बस नाम लिखना है, एक नंबर में पूछा गया है।
Name any two techniques that serve the purpose of early diagnosis of some bacterial or viral human disease. Now, name a molecular diagnostic technique to detect the presence of pathogen in its early stage in infection. तो मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस भाई मैंने टाइप, मैंने छह टॉपिक बताए थे, कौन कौन से छह थे मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। तो मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस के अंदर तीन आपको टेक्निक बताई है, पीसीआर और recombinant DNA technology using probe and ELISA enzyme linked immunosorbent assay, ठीक है, जो कि अर्ली डायग्नोसिस हेल्प करते हैं, क्योंकि कन्वेंशनल और कन्वेंशनल जो टेक्निक है ना उससे बात नहीं बनती, ठीक है। अब हम बात करते हैं match the following column and select the correct option. देखो match of the following question है, बीटी कॉटन है, यानी कि बीटी रिप्रेजेंट करता है बेसिलस थुरिंजिएंसिस को। Option number A goes with the fourth, तो अब आपका करेक्ट आंसर सी है। एडिनोसिन डीएमिनेज डेफिशिएंसी रिप्रेजेंट करता है जीन थेरेपी को, यानी कि फर्स्ट। आरएनए इंटरफेरेंस जो टेक्निक है सेलुलर डिफेंस का काम करती है in all the eukaryotic cell, C का second. And polymerase chain reaction मतलब स्मॉल अगर जेनेटिक थोड़ा सा भी अगर किसी भी पैथोजन का जेनेटिक मटेरियल है उसको हम एम्पलीफाई कर लेते हैं using PCR, so option number C goes with the third. Correct answer हो गया आपका सी, ठीक है। अब ये आपके पास होमवर्क है जो आपको होमवर्क याद करना है, मतलब आपको करके देखना है होमवर्क कि क्या आप इसको सोल्व कर पा रहे हो या नहीं। आपको नोट्स मिले होंगे, नोट्स पढ़ो, उसके बाद NCERT Solutions करो और उसके बाद होमवर्क करके देखो। पीवाईक्यूज भी मैंने आपको दे दिए हैं ये आइडिया देने के लिए कि इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आपका होमवर्क है, एनसीईआरटी खोलो, फाइंड आउट करो और जब जित और आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हो अगर आपको कोई भी डाउट है तो, ठीक है। जितना आप ढूंढोगे, जितना आप खुद से सर्च करोगे, उतना ज़्यादा आपका ब्रेन एक्टिवेट होगा, चीज़ें लॉन्ग टर्म के लिए आपको दिमाग में आपके सेट हो जाएंगी। तो यहाँ पर बेटा अपना जो NCERT solution series का आ, मतलब सफ़र ख़त्म होता है, जिसके अंदर हमने zoology के सारे के सारे चैप्टर्स के सॉल्यूशंस कर लिए। हमने ये शुरुआत करी थी ह्यूमन रिप्रोडक्शन से, फिर हमने reproductive health, human health and disease, evolution, biotechnology principle and process और biotechnology and its application. ये आज का आपका लास्ट चैप्टर है सिर्फ zoology का। बॉटनी के सेशंस तो आपको और भी मिलेंगे। तो I hope मैं आपकी जर्नी को, boards की जर्नी को थोड़ा आसान बना पाई होंगी। ऑलराइट, तो मिलते हैं जल्दी ही, तब तक अपना ध्यान रखिए and I wish you all the very best for your exams. Be positive, अच्छे से लिखो, घबराओ मत, पेपर को देख के घबराओ मत। ऐसा नहीं है कि जब आप एक बार ओवरव्यू ओवरव्यू करें पेपर का तो अगर आपको एक क्वेश्चन नहीं आया गलती से तो आप डीमोटिवेट हो गए, ऐसा नहीं है। थोड़ी सी घबराहट तो पेपर को देख के हो जाती है, लेकिन अपने आप पर भी आपको पूरा भरोसा रखना है कि आपने तैयारी करी है and you are ready.
कि अब आप एग्जाम्स को फोड़ दोगे। ठीक है, तो जल्दी मिलते हैं, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।